hello friend, Jay Mata Di. कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अगहन माह के गुरुवार व्रत 2022 में कब से कब तक है महालक्ष्मी गुरुवार के व्रत, इसकी पूजा विधि क्या है, कितने व्रत पड़ने वाले हैं, कौन-कौन से दिन पड़ने वाले हैं, पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और इस व्रत के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगी और ये पूजा कैसे होती है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो इस बार 2022 में अगहन माह मतलब मार्गशीर्ष के महीने में किए जाने वाले गुरुवार महालक्ष्मी के व्रत के नाम से भी इस व्रत को जाना जाता है। ये व्रत कब से कब तक है, कितने गुरुवार हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स देखिए, भगवती महालक्ष्मी धन धान ऐश्वर्य पुत्र देने वाली कही जाती है। अगहन के महीने में मतलब मार्गशीर्ष के महीने में, देखिए बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता अगहन क्या होता है, तो हिंदी के कैलेंडर में आप जब आप देखोगे ना तो आपको पता लग जाएगा कौन सा महीना है अगहन का। मार्गशीर्ष दिसंबर में ही चालू है ये व्रत, तो दिसंबर से और नहीं सॉरी नवंबर से दिसंबर तक ये व्रत चालू रहते हैं। तो इस बार ये पांच व्रत पड़ रहे हैं महालक्ष्मी के, और ये क्यों किए जाते हैं मैं आपको बताने वाली हूँ। महीने में इस व्रत में जो है गुरुवार को ये व्रत किया जाता है, गुरुवार के महीने का महीने में ये व्रत किया जाता है और ये हर साल आता है। इसको बहुत सारे लोग तो देखिए रोज़मर्रा में मतलब कि मतलब उठा लेते हैं बृहस्पति के व्रत, तो ये वो अलग वाले व्रत हैं, ये वो अलग व्रत हैं और ये अलग व्रत हैं। ये साल में एक बार आते हैं और पांच व्रत भी पड़ते हैं, कभी-कभी चार व्रत भी पड़ते हैं। तो इस बार ये पांच व्रत पड़ रहे हैं महालक्ष्मी के। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी ये व्रत इस माह में कितने पड़ रहे हैं, कौन-कौन सी तारीख को हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, महालक्ष्मी गुरुवार का पहला व्रत जो पड़ रहा है 10 नवंबर को है। आप ध्यान से सुनिए, पहला व्रत जो है जो रखने वाले हैं व्रत, मैं बाद में सारी आपको डिटेल में जानकारी दे दूंगी, जो व्रत नहीं रखने वाले उनको भी मैं दूंगी। तो देखिए पहला व्रत जो है 10 नवंबर का है और इस दिन जो है महालक्ष्मी गुरुवार का व्रत शुरू हो रहे हैं इस दिन से, मतलब 10 तारीख से जो है 10 नवंबर से महालक्ष्मी के गुरुवार के व्रत प्रारंभ हो रहे हैं। इस दिन से आप व्रत रखना चालू कर सकते हैं। अगर किसी बड़ी मनोकामना के साथ कर रहे हैं तो भी इस व्रत को रखना चालू कर सकते हैं। अगर आप व्रत नहीं रख रहे हैं तो आपको जो है पूजा भी कर सकते हैं खाली। इस बार जो है आप पांच व्रत पड़ रहे हैं अगहन के महीने में और और दूसरा जो व्रत है दिनांक 17 नवंबर का है। दूसरा जो व्रत है 17 नवंबर का है, मैं फिर से आपको रिपीट कर देती हूँ। और ये दो व्रत जो है कृष्ण पक्ष की तिथि को पड़ेंगे और बाकी के जो तीन व्रत हैं वो शुक्ल पक्ष में पड़ेंगे। और जो तीसरा व्रत है 24 को पड़ेगा, मतलब 24 नवंबर को पड़ेगा। और चौथा व्रत जो है दिनांक 1 दिसंबर को शुक्ल पक्ष में पड़ेगा।
चौथा व्रत आपको फिर से बताती हूँ, एक दिसंबर शुक्ल पक्ष में पड़ेगा और अंतिम जो व्रत होगा शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को आठ दिसंबर को पड़ेगा। तो ये पाँचों व्रत हैं। पहला व्रत पड़ेगा दस नवंबर को, दूसरा व्रत पड़ेगा सत्रह नवंबर को और तीसरा व्रत पड़ेगा चौबीस नवंबर को और जो चौथा व्रत होगा वो एक दिसंबर को और पांचवा व्रत जो होगा वो आठ दिसंबर को पूर्णिमा वाले दिन पड़ेगा। तो इसमें दो व्रत जो हैं वो अंधेरे पाक में पड़ रहे हैं और तीन व्रत जो है वो शुक्ल पक्ष में पड़ रहे हैं, मतलब उजेरे पाक में। इस व्रत में आप हर गुरुवार बिना व्रत के भी महालक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं। इसमें हर गुरुवार को चावल के आटे से जो एप्पल बनाया जाता है, घोल से चावल का आटा पहले बनाया जाता है। चावल नए होने चाहिए, पुराने रखे हुए नहीं होने चाहिए। नए चावल ही आप ला के जो है बनाएं, अपने रखे हुए चावल को इस्तेमाल ना करें। इसमें जो है चावलों को पीस के उसमें हल्दी डाल के एक एप्पल बनाया जाता है। उस एप्पल से जो है अपने घर की दहली पे जो है महालक्ष्मी के पैर बनाए जाते हैं, रंगोली बनाई जाती है। पहले रंगोली बना के महालक्ष्मी के पैर बनाइए। अपने जो है मेन गेट के मुख्य द्वार से लेके अपने जो घर का द्वार होता है अंदर आने वाला, जो लक्ष्मी जो मंदिर का कमरे का द्वार होता है, वहाँ तक आप पैर बनाते चले जाइए। अगर आप ऐसे नहीं कर सकते तो सिंपल भी कर सकते हैं, वो मैं आगे आगे आपको बताऊँगी। आपको इस व्रत से एक दिन पहले ही सफाई कर लेनी है अपने मुख्य द्वार की, पूरे घर की, जहाँ पूजा करने वाले हैं। इसमें जो है सबसे मेन जो पूजा होती है वो दहली की होती है। घर की जो हमारी दहली होती है ना, उसकी पूजा होती है। जो व्रत नहीं कर रहे वो दहली की भी खाली पूजा कर सकते हैं, अपने घर की दहली की, अपने मुख्य द्वार की और अपने जो है घर में मंदिर वाली दहली की भी पूजा कर सकते हैं। तो इसमें मुख्य मुख्य द्वार से लेके अपने घर के अंदर की अंदर वाली दहली तक जो है महालक्ष्मी के पैर बनाने चाहिए। और इसमें देसी घी का दीपक जलाया जाता है महालक्ष्मी को बाहर अपने मेन गेट पे दोनों साइड एक एक दीपक जलाइए। ये आपको हर गुरुवार को करना है, जो व्रत रख रहे हैं वो भी, जो व्रत नहीं रख रहे वो भी। तो आप ऐसा कर सकते हैं, देसी घी का दीपक जला सकते हैं अपने मुख्य द्वार पे दोनों साइड रंगोली बना के। और जो इस व्रत में, जो इसमें जो व्रत करते हैं गुरुवार को, उनको जो है अपने मुख्य द्वार पे कलश रख के पूजा करनी चाहिए महालक्ष्मी की। और जो व्रत नहीं कर रहे वो खाली जो है घी, देसी घी के दीपक जला के भी पूजा कर सकते हैं विधि विधान से। मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगी कि पूजा कैसे होती है इस पे जो है अपनी दहली की, तो मैं प्रॉपर तरीके से वीडियो आपको बना के दिखा दूंगी अगर आपको इस तरीके से समझ में नहीं आ रहा हो तो। आप चाहे व्रत कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आपको एक दिन पहले ही, गुरुवार से एक दिन पहले ही आपको बुधवार वाले दिन अपने घर की साफ़ सफाई कर लेनी है, अपनी दहली को साफ़ कर लेना है। उस दिन आपको व्रत वाले दिन, गुरुवार वाले दिन कुछ नहीं करना है, मतलब कि आपको सफाई सफाई नहीं करनी है, कपड़े नहीं धोने हैं, साबुन से नहाना नहीं है। आपको एक दिन पहले ही सर धो लेना है, बिना साबुन के आपको नहाना है उस दिन। और देश सरसों के तेल का इस्तेमाल नहीं करना, सरसों के तेल के दीपक नहीं जलाने। शाम को अपने दरवाजे को खुला रखें, जब आप पूजा करें बिल्कुल खुले रखें। और इसमें जो है अगर आप किसी बड़ी कामना के साथ ये व्रत रखने वाले हैं या पहली बार रख रहे हैं तो आपको उस दिन जो है संकल्प लेना है, उसी हिसाब से संकल्प लेना है। अगर आप कोई बड़ी मनोकामना से व्रत रख रहे हैं तो आपको लगातार ये व्रत चार साल तक रखना होगा। जब तक ये मनोकामना आपकी पूरी नहीं होती है तब तक आपको चार साल तक व्रत रखना होता है। तो और जो व्रत नहीं रख रहे वो इस साल मतलब पहला व्रत भी एक व्रत से भी काम चला सकते हैं अपना।
और अगर आप किसी कामना से नहीं कर रहे, मतलब जैसे कि मान लीजिए अपने घर में जो बरकत के लिए कर रहे हैं या फिर महालक्ष्मी के आगमन के लिए कर रहे हैं, तो आप एक व्रत भी कर सकते हैं या पूरे पांच व्रत भी कर सकते हैं इस साल। और अगर किसी बड़ी कामना के साथ कर रहे हैं तो आपको पूरे लगातार चार साल तक ये व्रत करने होंगे, तब आपकी मनोकामना लक्ष्मी माँ ज़रूर सुनेगी। या फिर जब तक अपनी आपकी बड़ी कामना पूरी नहीं होती तब तक भी रख सकते हैं, दो साल एक साल, जब भी आपकी मनोकामना पूरी हो जाए आप इसका उद्यापन कर सकते हैं। इसमें गुरुवार को माता लक्ष्मी का श्रृंगार किया जाता है प्रॉपर तरीके से। और जो है शाम को सुबह आपको नहा धो के माता लक्ष्मी की पूजा करनी है, शाम को अपनी दहली पूजनी है। मैं प्रॉपर तरीके से एक वीडियो बनाऊंगी दहली पूजने की। तो फ्रेंड्स, और आपको अगले दिन जो है शाम को आप किसी सुहागिन महिलाओं को जो है अपना सुहाग का सामान या फिर दक्षिणा भी दे सकते हैं। जो सुहागिन महिलाएं हैं उनको पैर छू के दक्षिणा दीजिए जो आपसे बड़ी हों, व्रत करने के बाद। और जो है अपना माता लक्ष्मी को भोग लगाइए, खीर का भोग लगा सकते हैं। हर बार नया नया भोग लगा के बना के आप माता लक्ष्मी तो महा ये सब जो है महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए इस व्रत में ये सारे उपाय हमें करने चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो जिन जिन को भी लक्ष्मी पूजा के ऊपर प्रॉपर तरीके से वीडियो चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं इस पर ज़रूर बता बनाऊंगी वीडियो। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।